सिलाई के बचे हुए कपड़ों को फेंकने से पहले एक बार इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ ना सेवन आइडिया शेयर किए हैं, जिसमें आप सिलाई की जो बची हुई कतरन होती हैं, उनका use करके बहुत अच्छे अच्छे ideas बना सकते हैं, या फिर किसी भी तरह के छोटे मोटे कपड़े आपके पास पड़े हैं, या फिर कुछ पुराने fabric आपके पास पड़े हैं, उनका use करके भी आप ये वाले ideas बना सकते हो। बहुत ही यूज़फुल चीज़ें आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारे फर्स्ट आइडिया के लिए मैंने यहाँ पे ना बिल्कुल छोटी-छोटी कतरनों का use किया है, जो एकदम बारीक-बारीक कतरन है जो वो सिलाई से बची होती है ना, और जिनका बिल्कुल कोई भी use नहीं होता है। तो इस तरह की कतरन आपको लेनी है। और अगर कुछ बड़े पीस हैं आपके पास तो आप उनको ना सीज़र से काट के बहुत छोटे-छोटे इस तरह से एकदम उनकी कटिंग कर लीजिए। और ये ना कटिंग करने के बाद में काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं, काफ़ी लाइट वेट हो जाते हैं। तो इस तरह से मेरे पास जितने भी fabric थे ना उनको मैंने बहुत छोटा-छोटा कटिंग कर लिया है। और इस वाले आइडिया में एकदम छोटी-छोटी कटिंग का भी आप use कर सकते हो। और अभी मैंने लिया है एक पुराना तकिए का गिलाफ। यहाँ पे आप कोई भी पुराना कुशन कवर या फिर कोई भी पुराना तकिए का कवर use कर सकते हो, या फिर आप कोई भी एक पीस लेकर के यहाँ पे अलग से भी ये गिलाफ जो है वो सिल सकते हो। तो सारी जो कतरन थी उनको मैंने इस पिलो कवर में सेट कर दिया है। और यहाँ पे मुझे पिलो कवर नहीं बनाना है, मैं यहाँ पे बनाने वाली हूँ एक DIY cushion. तो जो बचा हुआ fabric है इसको मैंने अंदर की तरफ इसी में एडजस्ट कर दिया है। और अभी एक साइड में हम यहाँ पे सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पे सिलाई मैंने लगा के रेडी कर ली है। और इस तरह से ना बिल्कुल आपका DIY किया हुआ एक सॉफ्ट सा और बहुत लाइट वेट कुशन यहाँ पे बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। तो इस तरह से आप घर में ना बिल्कुल फ्री में कुशन्स बना सकते हैं बचे हुए कपड़ों से। और इस वाले आइडिया में आप बिल्कुल बेकार से बेकार fabric का भी use कर सकते हैं। और अब बनाएंगे इसके लिए एक प्यारा सा कुशन कवर जो कि बहुत महंगे महंगे मिलते हैं मार्केट में, लेकिन हम घर पे बिल्कुल फ्री में इनको बना के रेडी करेंगे, वो भी सिर्फ कुछ बची हुई कतरनों के साथ में। तो मैंने सबसे पहले यहाँ पे अपने कुशन का एक मेज़रमेंट निकाला है। तो यहाँ पे जो मेरा मेज़रमेंट है वो है 44 बाई 44 और ये एक स्टैंडर्ड मेज़रमेंट है जो आपको मार्केट में मिल जाते हैं। तो मैंने इसके लिए ना यहाँ पे twenty six by twenty six centimetre के चार पीस कट किए हैं और कंट्रास्ट में मैंने यहाँ पर इन पीसेस को लिया है। तो दो पीस मैंने यहाँ पे वाइट के लिए हैं और दो ही मैंने यहाँ पर ब्लैक के लिए हैं। और अभी हमें क्या करना है, एक वाइट पीस और एक ब्लैक ब्लैक पीस को एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रखना है। और अभी हमें करनी है यहाँ पर मार्किंग। तो दोनों साइड कॉर्नर से कॉर्नर को मैच करते हुए किसी भी स्केल की हेल्प से आप यहाँ पे एकदम स्ट्रेट लाइन को ड्रॉ कर लीजिए। और अभी हमें कर लेनी है इसकी stitching. तो जहाँ पे हमने लाइन को ड्रॉ किया था उसी के दोनों तरफ हमें सिलाई के लिए मार्जिन छोड़ते हुए आ, सीधी सिलाई लगानी है। और लाइन के ऊपर बिल्कुल भी मशीन नहीं चलाना है, लाइन के दोनों तरफ थोड़ा-थोड़ा जगह छोड़ते हुए हमें इस तरह से मशीन चलानी है। और अभी हमें क्या करना है, फिर से कपड़े का सेंटर निकालना है और जो हमने सिलाई की थी सेंटर में उसके कॉर्नर्स का सेंटर लेते हुए इस तरह से हमें एक एक सीधी लाइन और ड्रॉ करनी है दोनों तरफ।
तो इस तरह से हमने यहाँ पे निशान लगाया है और एक fabric से यहाँ पे आठ पीस जो है हमारे बन करके रेडी होंगे। तो अब हमें यहाँ पे कटिंग करके ले लेना है हर एक निशान के ऊपर से और ध्यान रखना है कि जो हमने सिलाई लगाई है वो सिलाई कटनी नहीं चाहिए। और इस तरह से पूरी कटिंग करनी है। तो मैंने यहाँ पे दोनों पीस को रेडी कर लिया था और एक पीस से हमें करीब यहाँ पे आठ पीस मिले हैं। तो इस तरह से मैंने दोनों पीसेस से यहाँ पे सोलह पीस बना के रेडी किए हैं। तो सोलह पीसेस मैंने यहाँ पे निकाल लिए हैं और अभी हमें इस पर अच्छे से आयरन करनी है सारे पीसेस को खोलकर। और इस तरह से अगर कहीं पे भी आपको अनइवन fabric दिख रहा है या फिर जो कॉर्नर्स हमारे निकले हैं ना, इसे हमें यहाँ पे अच्छे से फिनिशिंग से कट कर लेना है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे सारे ही पीसेस को अच्छे से फिनिश करके ले लिया है और टोटल सोलह पीसेस मुझे यहाँ पे मिल गए हैं। तो ये सोलह जो पैच है ना, ये बन के हमारे यहाँ पे रेडी हुए हैं। तो इन पैचेस को आप कई तरीके से डिज़ाइन इनका थ्रू बना सकते हो। सेम पैचेस से आप छः से सात तरीके के पैटर्न यहाँ पे बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो पैटर्न निकाला है वो है ये फ्लावर वाला, जो बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है। और जो पैटर्न आपको बनाना है उसी वे में आप इसको अच्छे से बिछा लीजिए और उसके बाद में ना वन बाय वन सबको ओवरलैप कीजिए दो दो के पेयर में और उसके बाद आप इसमें सिलाई लगाना स्टार्ट करिए। और सिलाई लगाने के लिए आपको सेम मार्जिन ही सारे पीसेस के अंदर रखना है और सिलाई लगाने के बाद में जो भी एक्स्ट्रा fabric है, जो भी धागे हैं, उनको भी आप साथ के साथ यहाँ पे कट करते जाइए। बहुत easy होता है इसको बनाना, बिल्कुल भी अगर आपको stitching नहीं आती है या फिर सिर्फ सिंपल मशीन चलाना आपको आता है ना, तो भी आप इस पैटर्न को बहुत ईजीली बना पाएंगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि छोटे-छोटे टुकड़े जो आपके घर में वेस्ट पड़े रहते हैं ना, और उसके थ्रू भी आप इसको बहुत ही मतलब इस तरह के डिज़ाइनर कुशन कवर बना पाएंगे जो कि मार्केट में बहुत ज़्यादा महंगे मिलते हैं। तो वन बाय वन मैंने यहाँ पे सबको ज्वाइन कर लिया है और ज्वाइन करते समय सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जितने भी जॉइंट्स होते हैं ना, वो सारे एक के ऊपर एक आने चाहिए। और अब इसमें अच्छे से प्रेस कर ली है, जिससे जितनी भी सिलाइयाँ हमने इसमें लगाई थी उन सबको हमने यहाँ पे बिठा लिया है। और अब हमें निकालना है इसका मेज़रमेंट। तो सोलह बाई सोलह जो इसका मेज़रमेंट था वो हमारा निकल के आया है, यानी कि जो हमारा कुशन था उसके बराबर ही हमारा बनके यहाँ पे रेडी हो गया है। और इसको मार्केट जैसे फिनिशिंग देने के लिए मैंने यहाँ पे सेम मेज़रमेंट की एक पेस्टिंग पेपर को कट किया है और इसको प्रेस की हेल्प से इस पर अच्छे से स्टिक कर लेना है। और जो भी एक्स्ट्रा fabric है या फिर जो भी एक्स्ट्रा आपकी पेस्टिंग पेपर है इसको यहाँ पे कट करके ले लेना है। और ये ना बहुत ही फिनिशिंग के साथ में आपका एक पीस बन के यहाँ पे रेडी हो जाएगा। और अब हमें बनाना है यहाँ पे कुशन कवर। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे बारह बाई सोलह के दो पीसेस कट किए हैं और इनको एक साइड से स्टिच करके यहाँ पे ले लिया है। और इन तीनों पीसेस को अब हमें एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करना है और चारों तरफ से एक सिंपल सिलाई हमें लगा के यहाँ पे लेनी है। तो इस तरह से ना बिल्कुल सिंपल सा आपका एक डिज़ाइनर कुशन कवर बनके बिल्कुल रेडी हो जाता है, वो भी एकदम परफेक्ट फिटिंग में।
और इस तरह के जो डिज़ाइनर कुशन कवर होते हैं ये मार्केट से बहुत कॉस्टली मिलते हैं, बट आपने इनको ना बिल्कुल फ्री में बना के अपने घर में रेडी कर लेते हो, सिर्फ कुछ ऐसे कपड़ों के साथ में जिन्हें हम सिलाई करने के बाद में अक्सर फेंक देते हैं या फिर हमारे पास जो बचे हुए कपड़े होते हैं ना उनको हम ऐसे ही फेंक देते हैं। तो उनसे इतने सुंदर कुशन कवर आप अपने घर में बना सकते हो जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर, अच्छी फिटिंग में और फिनिशिंग से बन के रेडी हो जाते हैं। तो कैसा लगा आपको मेरा वाला, मेरा ये वाला आइडिया प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ तक अगर आपको वीडियो पसंद आई है, ये वाला आइडिया मेरा पसंद आया है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और शेयर कर देना वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ में। तो अब बनाते हैं हमारा नेक्स्ट DIY. तो इसके लिए मैंने यहाँ पे साढ़े तीन बाई साढ़े तीन इंच के दो fabric कट किए हैं और इसको ट्रायंगल करके अच्छी तरह से यहाँ पे प्रेस करके फोल्ड कर लिया है। और जितना भी एक्स्ट्रा fabric है यहाँ पे धागे निकले हैं उनको अच्छी तरह से यहाँ पे फिनिश करके, मतलब कट करके फिनिशिंग कर लेना है। और इसके जो कॉर्नर्स हैं इस पे हम इस तरह से यहाँ पे ना जिगजैग करके इसको फोल्ड करेंगे। तो वीडियो में आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा, आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो इस तरह से मैंने पहले कॉर्नर को एक बार फोल्ड किया है और इसके बाद में एक बार और फोल्ड कर दिया है। तो इस तरह से हमारा जो ये पैटर्न है ना वो बन के ये रेडी हो गया है। तो दोनों पीसेस को मैंने यहाँ पे इसी तरह से रेडी किया है और अच्छे से फिनिशिंग कर लेंगे। और अब हमें क्या करना है, इन दोनों को एक दूसरे के ऊपर इस तरह से अपोजिट रख करके ऊपर के साइड में यहाँ पे सिलाई लगानी है और सेंटर में इस तरह की हम यहाँ पे डोरी अटैच कर देंगे। तो यहाँ तक हमने इसको बना के अच्छे से रेडी किया है और फिनिशिंग साथ के साथ में करते हुए जाना है। और अब हमें यहाँ पे इसको सीधा कर लेना है। और अब मैंने यहाँ पे लिया है एक और fabric, इसको मैंने यहाँ पे स्क्वायर कट किया है और आइडिया से आपको ये fabric लेना है। और इसको इस तरह से ना चार बार फोल्ड करके यहाँ पे एक सीधी सिलाई लगानी है ट्रायंगल शेप में। और डबल सिलाई लगाने के बाद में हम यहाँ पे इसको कट कर लेंगे जो एक्स्ट्रा मार्जिन है इसको, और अब इसको सीधा कर लेंगे। तो इस तरह से जो एक बेल शेप होता है ना वो हमारे यहाँ पे निकल के आ गया है। और अब मेरे पास एक पुरानी राखी पड़ी हुई थी जिसको मैंने यहाँ पे कट किया है और इसके जो मोती है ना इनको मैं यहाँ पे use करूँगी। तो सबसे पहले ही हमने जो ये बेल शेप बनाया था इसके अंदर से मैंने यहाँ पे सुई को निकाला है और उसके बाद में जितने मैंने यहाँ पे मोती लिए ना सारे मोती इसको यहाँ पे मैं पिरो दूँगी धागे में। और उसके बाद में जो हमने ये बनाया था tassel, इसके जो दोनों पीस हमने जो बनाए थे ना उसके एंड पॉइंट पे हमें इसको यहाँ पे टक कर देना है सुई की हेल्प से। तो इस तरह से ना बिल्कुल फ्री में ही हमने इतने सुंदर से tassels बना लिए हैं सिर्फ हमारे घर में पड़ी हुई कुछ वेस्ट कतरनों से। तो आप मल्टी कलर में इनको बना सकते हैं, इनको use कर सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं बनने के बाद में। और ऐसी चीज़ें मार्केट में बहुत कॉस्टली भी मिलती हैं, तो आप इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पे मेरे पास सिल्क का कुछ कपड़ा पड़ा हुआ था, ये दुपट्टे का कपड़ा है और इसको मैंने यहाँ पे ना स्क्वायर कट के, करके लिया है।
तो अगर आपके पास कोई हैंकी है सिल्क में, शाटन में या फिर you know georgette में, तो आप उसका भी यहाँ पे use कर सकते हैं। और इसके मैंने आमने सामने वाले दो जो कॉर्नर्स हैं इनको आप आपस में गांठ लगाई है, डबल गांठ लगाई है। और अब थर्ड वाले कॉर्नर को इन गांठों के अंदर से निकालते हुए दूसरी साइड लेके आना है। और अब उठाना है फोर्थ वाला कॉर्नर और इन दोनों कॉर्नर्स को दो बार हमें इस तरह से अंटे लगा करके घुमाना है और वापस से थर्ड वाले कॉर्नर को बाहर निकालना है। तो इस तरह से यहाँ पे एक फ्लावर का शेप बन जाएगा। और अभी सारे कपड़े को यहाँ पे अच्छे से ना हाथों से आपको एडजस्ट करना है और एक बढ़िया सा शेप इसमें देना है। और अब मैंने यहाँ पे लिया है एक क्लेचर और उसको यहाँ पे मैंने टैकल कर दिया है। और अच्छे से कपड़े को एडजस्ट करते हुए एक सिंपल सी नोट हमें यहाँ पे लगानी है, सिंगल नोट यहाँ पे लगा के रेडी करना है इसको। तो दोबारा से जो भी हमारा fabric था उसको एडजस्ट कर लेंगे और ये सुंदर सा फ्लावर यहाँ पे बन गया है। तो मैंने ये यहाँ पे बनाया है एक इंस्टेंट सा hair bow, बिना किसी सिलाई मशीन की हेल्प से, बिना किसी सुई धागे की हेल्प से, जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। नेक्स्ट diy के लिए मैंने यहाँ पे वेलवेट का fabric लिया है। सूट से बची हुई कटिंग थी ये मेरी, जो जिसका मैं यहाँ पे use कर रही हूँ। आप इसकी जगह शार्टन, सनील कोई भी सॉफ्ट fabric ले सकते हैं। और इसकी जो लंबाई है वो है 18 इंच और चौड़ाई है इसकी 4 इंच। ऊपर की तरफ से हमें इसमें 1 इंच का निशान छोड़कर डबल फोल्ड करते हुए इसमें हमें सीधी सिलाई लगानी है। और अगर नीचे की साइड भी हमें 1 इंच यहाँ पे मार्जिन के लिए छोड़ देना है। और इसे अच्छी तरह से अभी हम यहाँ पे सीधा करके लेंगे और जो दोनों कॉर्नर्स हैं इनको हम यहाँ पे सिलाई लगा के एकदम फिनिश कर लेंगे। अच्छे से सेट करेंगे पूरे fabric को। और अब यहाँ पे जो थोड़ा सा ओपन पार्ट है ना, यहाँ पे हम इसमें इलास्टिक को इंसर्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं बनाने वाली हूँ scrunchies, तो अपने हाथ की फिटिंग से या फिर जो भी आपको नाप चाहिए ना उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे इलास्टिक कट करके इसके अंदर डाल दीजिए और अच्छे से इसमें नोट लगा दीजिए। बचा हुआ जितना भी ओपन पार्ट है इसमें अब हम सीधी सिलाई लगाकर इसको अच्छे से फिनिशिंग के साथ में सिल के इसको बंद कर देंगे और ये बहुत सुंदर सी scrunchies आपकी बन के रेडी हो गई है। तो सिलाई से बचे हुए जितने भी आपके कपड़े होते हैं ना उनके थ्रू आप बहुत सुंदर सुंदर इसी तरह के diy बना सकते हैं और बहुत अच्छा बिजनेस आइडिया भी है ये। आप चाहें तो इस तरह से काफ़ी सारी scrunchies बना करके मार्केट में सेल भी कर सकते हैं। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट diy की तरफ। तो इसके लिए मैंने एक पेस्टिंग पेपर ली है और इसकी जो विड्थ और लेंथ है वो है ten by six inch, six inch की इसकी चौड़ाई है और इसकी जो लंबाई है वो है 10 इंच। तो मैंने इसमें दो मार्क लगाए हैं, एक मैंने लगाया है पहले 1.5 इंच पर और एक मैंने लगाया है 3.5 इंच पर और दोनों मार्क्स को हम यहाँ पे सीधा कर लेंगे। ऊपर की तरफ मैंने 1 इंच का मार्क और लगाया है और इसको अगेन यहाँ पे हम सीधा करके लेंगे। नीचे की तरफ जो दोनों मार्क लगाए थे उनको हम यहाँ पे तिरछा कर लेंगे और ऊपर की तरफ से भी थोड़ा सा इसमें सीधा तिरछा शेप दे देंगे। और इन्हीं निशानों पे अब हमें इसे कट करके लेना है।
तो इस तरह से यहाँ पे ये हमें शेप मिल गया है और अभी किसी भी कपड़े पे, बचे हुए कपड़े पे आप इसको आयरन कर लीजिए अच्छे से और इसे पेस्ट कर लीजिए और इसी के अकॉर्डिंग हम इसको यहाँ पे कट करके ले लेंगे। और अब हमें लेना है एक और fabric और उसके ऊपर हमें इसको उल्टा रख करके इस पर स्टिच कर लेना है। और अब इसको अगेन यहाँ पे हमें कट करके लेना है और मार्जिन छोड़ देंगे थोड़ा सा और अच्छे से कटिंग कर लेंगे। इसके जो कॉर्नर्स हैं यहाँ पे हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं और अब हम इसको यहाँ पे सीधा करके लेंगे। तो सीधा यहाँ पे कर लिया है और नीचे की तरफ से भी मैंने यहाँ पे रफ स्टिच लगाकर इसको फिनिश कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे एक प्लेन fabric लिया है इसी के मैचिंग में और इसको तीन साइड से मैंने यहाँ पे सिल लिया है और इसमें मैंने ऊपर के साइड में प्लेट्स डाली हैं। तो ये जो प्लेट्स हैं ना, इनको हम छः इंच की चौड़ाई में ही एडजस्ट करके डालेंगे और अच्छे से आयरन कर लेंगे। तो छः इंच की चौड़ाई इसलिए ली मैंने क्योंकि जो ऊपर वाला पार्ट था ना, उसकी चौड़ाई भी हमारी छः इंच थी। तो अच्छे से प्लेट डालने के बाद प्रेस किया है और दोनों पार्ट को अब एक दूसरे में एडजस्ट करके हम यहाँ पे अच्छे से सिलाई लगा देंगे। तो पूरे में अच्छे से घुमा करके सिलाई लगानी है हमें यहाँ पे। तो इस तरह से ना आपका जो बचे हुए कपड़े होते हैं सूट के या कुर्ती के, जो आपके बिल्कुल भी यूज़ में नहीं आते हैं, उनकी हेल्प से आप इतना सुंदर सा एक kitchen towel बना सकते हैं। और इस तरह से मैंने यहाँ पे एक की रिंग लगाई है और थोड़े से बटन्स लगाने के बाद में मैंने इसको अच्छे से डेकोरेट कर दिया है। और अभी मार्केट में भी मिलने वाले जो हमारे kitchen towel होते हैं ना, उससे भी कई गुना सुंदर kitchen towel मैंने घर पे ही बना के रेडी किया है। और ये बहुत ज़्यादा सुन, सुंदर लग रहा है बनने के बाद में। तो अगर आप ट्राई करते हो इनमें से कोई भी आइडिया तो प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट आइडिया के लिए मैंने यहाँ पे अगेन बचा हुआ fabric लिया है, जो सिलाई के बचे हुए fabric होते हैं। और अब मैंने लिया है एक बोल और उसी के मेज़रमेंट से मैंने यहाँ पे राउंड का एक निशान लगा लिया है। और इस निशान से दो इंच ऊपर मैंने एक और निशान लगाया है और यहाँ से मैंने इसको राउंड में ही कट करके ले लिया है। और अभी चारों तरफ से इसको अच्छी तरह से सिलाई लगाते हुए इसको फिनिशिंग कर लेनी है। तो गाइस, आज की वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ बहुत ही अच्छे-अच्छे और यूनिक से आइडिया शेयर किए हैं और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं, जिनको आप अपनी डेली लाइफ में use कर सकते हो। कोई भी आइडिया अगर आपको इसमें से पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे मेरी अपकमिंग वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे मैंने ली है अब एक इलास्टिक और जो हमारा निशान था ना, जो हमने बोल से निशान लगाया था, उसी के ऊपर हमें इस इलास्टिक को रख करके खींचते हुए यहाँ पे सिलाई लगाते हुए जाना है। तो बहुत फिनिशिंग के साथ में ये बन जाता है और सबसे अच्छी बात यह है कि घर में ही बन जाते हैं बचे हुए कपड़ों के साथ और बहुत कम खर्चे में बन जाते हैं और ये बहुत यूज़फुल सारे के सारे प्रोजेक्ट्स होते हैं जो आपकी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा काम में आते हैं।
तो इस तरह से पूरी इलास्टिक को घुमाते हुए मैंने यहाँ पे लगा लिया है। एक्स्ट्रा जो इलास्टिक है उसको यहाँ पे कट कर देंगे। तो इतना सुंदर सा आपका एक जो fabric लिड है ना, ये रेडी हो गई है बन करके। तो कैसे लगे आपको आज के आइडियाज़? मुझे तो सारे ही आइडियाज़ बहुत ज़्यादा पसंद हैं और आपको कैसे लगे प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, love you and love you lot.